नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे हम body composition analysis और इस मशीन को कैसे यूज़ करते हैं इसके बारे में। आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोग वेट लॉस के बारे में काम करते हैं वो आपकी body composition analysis के बारे में बात करते हैं और इस एनालिसिस को कुछ मशीन्स के थ्रू किया जाता है। Body composition analysis का मतलब है कि बॉडी के जो मेन मेन कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि आपका मसल, आपका फैट और आपका वाटर कंटेंट, इसे मेजर किया जाता है ताकि आपके बॉडी वेट के साथ साथ आपका बॉडी वेट किन चीज़ों से कितना बना हुआ है उसके बारे में पता चल सके। सिंपल टर्म्स में आप में फैट कितना है, आपके किस हिस्से में कितना फैट है, यानी कि आपके upper limbs, lower limbs, arms, legs और आपके पेट के अंदर कितना फैट है, इसकी मेजरमेंट की जाती है। अलॉन्ग विद इन हिस्सों में आपका मसल मास कितना है और बॉडी में वाटर कंटेंट कितना है। इसका रेलेवेंस इसलिए है क्योंकि वेट लॉस में हम लोग यूजुअली फैट लॉस करना चाहते हैं रादर देन कि मसल लॉस या water loss. So muscle mass ना हो या कम से कम हो और फैट लॉस ज़्यादा से ज़्यादा हो, इसीलिए ये कंपोजिशन एनालिसिस किया जाता है और विद टाइम जैसे जैसे आपकी बॉडी चेंज होती है इसे हम फॉलो कर सकते हैं। Body composition analysis रिसर्च में बहुत तरीके से किया जा सकता है, जैसे सीटी स्कैन, एमआरआई, डेंसियोमेट्री, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन क्लिनिकल प्रैक्टिस में जो हम रूटीनली लोगों के ईजीली मेजर कर सकें उनमें ये एक कुछ सिंपल मशीन्स आती हैं जो कि आप होम यूज़ में भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक वेइंग स्केल की तरह दिखती हैं। और प्रोफेशनल तौर पर जो मशीन्स यूज़ कर किए जाते हैं वो थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं, जिसमें पैर के साथ साथ इलेक्ट्रोड्स हाथ में भी लगे रहते हैं। इसको मेजर करने के लिए बॉडी में एक बहुत ही मिनिमल टाइप का एक इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस किया जाता है, जो कि आपके बॉडी की कंपोजिशन के हिसाब से एनालाइज किया जाता है, जिससे कि मशीन अंदाज़ा लगाती है कि आपकी body composition कैसी है। सिंपल मशीन्स में ये करंट पैर के नीचे लगे इलेक्ट्रोड्स की मदद से दिया जाता है, लेकिन जो अच्छी हाई क्वालिटी मशीन्स हैं जो प्रोफेशनल लोग, हम जैसे लोग यूज़ करते हैं, उसमें हाथ में भी इलेक्ट्रोड दिए जाते हैं ताकि ये जो करंट है वो सिर्फ पैर से ना पास हो, रादर आपकी पूरी बॉडी से पास हो, एक लेग से दूसरी लेग, आर्म्स क्रॉस सर्कुलेशन हो, ताकि हम पूरी बॉडी में जो कंपोजिशन है उसका एनालिसिस अच्छे से कर पाएँ विद इन फ्यू सेकेंड्स। इसमें जो मेन इनपुट है वो आपकी हाइट और वेट है। कुछ मशीन्स आपकी हाइट अपने आप कैलकुलेट करती हैं, कुछ मशीन्स में हमें हाइट फीड करनी पड़ती है और वेट यूजुअली ये सभी स्केल्स अपने आप मेजर कर लेते हैं। उसके बाद जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं, बहुत कम टाइम में ये मशीन कुछ हल्का सा एक सिग्नल आपकी बॉडी में सर्कुलेट करके आपकी बॉडी का एनालिसिस कर पाएगी। इसके बाद एक डिटेल रिपोर्ट निकाली जाती है जिसमें आपका बॉडी वेट, हाइट, आपका बीएमआई, जो बेसिक स्केल्स हैं, जो बेसिक मेजरमेंट्स हैं, ये दिखाया जाता है। इसके अलावा बाकी किन किन हिस्सों में कितना फैट या कितनी वाटर कंटेंट और मसल कंटेंट है वो सब भी आपको डिटेल में दिखाया जाता है। इसके साथ साथ मशीन आपको नॉर्मल रेंज भी बताती है, क्योंकि body composition with age, with male और फीमेल, इन दोनों में डिफरेंस के हिसाब से और विद एथनिसिटी चेंज होता रहता है। यानी कि बच्चों में Body Composition में फैट कंटेंट अलग होगा, आफ्टर टीन एज में अलग होगा, एडल्ट लाइफ में धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और एल्डरली में फिर से कम होगा। इसी प्रकार फीमेल्स में जो फैट कंटेंट होता है वो मेल के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा रहता है और एथनिसिटी यानी कि डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स जो वर्ल्ड के हैं जैसे अमेरिकन्स, यूरोपियंस, एशियंस, अफ्रीकन्स, इनमें भी Body Composition अलग अलग हो सकता है। तो आप अपने रेफरेंस के हिसाब से आइडिया लगा सकते हैं कि आपकी बॉडी में जो कंपोजिशन है वो नॉर्मल है या नहीं और आपको किस हिस्से में किस प्रकार का काम करने की ज़रूरत है। तो वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि Body Composition Analysis क्या है, कैसे इसे मेजर करते हैं और इसका सिग्निफिकेंस क्या है। Thank you.